Hello everyone, welcome to SuccessWithRai ACADEMY. 15 July 2021 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली जो हेडलाइन दैनिक जागरण ने बनाई है वो है, क्या कोरोना पर कार्यपालिका के क्षेत्र में दखल दे सकती हैं अदालतें? ये जो वक्तव्य आया है वो इसलिए आया है क्योंकि कोरोना काल में इलाहाबाद हाई कोर्ट द्वारा उत्तर प्रदेश सरकार पर एक टिप्पणी की गई थी कि उसे गरीब तबके की कोई चिंता नहीं है, ना उनके पास एम्बुलेंस है, एम्बुलेंस की व्यवस्था की जाए, ना समुचित बेड हैं, उस बेड की व्यवस्था की जाए। तो उसके बाद एक बहस छिड़ गई थी कि क्या कार्यपालिका को, अदालतों को ये अधिकार है कि वो कार्यपालिका के क्षेत्र में दखल दे सकती हैं। अब सुप्रीम कोर्ट इस तरफ ध्यान दे रहा है और इस पर आ, कह सकते हैं कि बहस छिड़ी हुई है कि क्या ये तर्क संगत है अथवा नहीं। इसी न्यूज़ को यहाँ पर दिया गया है। और सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कार्यपालिका क्या होता है। अदालतें तो आपको पता ही होगा कि क्या है, कार्यपालिका भी पता होगा, लेकिन लेकिन जिन्हें नहीं पता है वो जान लें कि संसद द्वारा पारित नियमों या कानूनों का निष्पादन करने वाला विभाग कार्यपालिका होता है, जिसे कार्यकारिणी कार्यकारिणी सरकार का वह अंग होती है जो राज्य के शासन का अधिकार रखती है और उसकी जिम्मेदारियां उठाती है। कार्यपालिका जो होती है उसके अंदर सिर्फ राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और उनका कैबिनेट नहीं होता, बल्कि इसमें प्रशासनिक ढांचे को भी शामिल किया जाता है। न्यायपालिका में अदालत के भीतर होने वाले सभी कार्यों को शामिल किया जाता है। ये कार्यपालिका और न्यायपालिका का अंतर है। देखिए, कार्यपालिका जो होती है उसके अंदर सिर्फ राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और उनका कैबिनेट ही नहीं, बल्कि प्रशासनिक ढांचा भी शामिल होता है। जैसे कि मान लीजिए कोई विभाग है, वो किस तरीके से कार्य कर रहा है, प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री कार्यालय, मुख्यमंत्री कार्यालय किस तरीके से कार्य कर रहा है, योजनाएं किस तरीके से लागू की जा रही हैं, ये सब कार्यपालिका के क्षेत्र में आता है। वहीं न्यायपालिका में अदालतों के भीतर होने वाले सभी कार्यों को शामिल किया जाता है। कार्यपालिका का चयन अस्थायी होता है। ये याद रखिएगा कि कार्यपालिका का जो चयन होता है वो अस्थायी होता है। तो इस न्यूज को देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को कहा कि वह इस पर विचार करेगा कि क्या कोरोना जैसी आपदा आपात स्वास्थ्य स्थिति में अदालतें कार्यपालिका के अधिकार क्षेत्र में दखल दे सकती हैं। अगर हाँ तो किस हद तक। सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना प्रबंधन मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट के हर जिले में निश्चित संख्या में एम्बुलेंस, आईसीयू, बेड, टीकाकरण आदि के बारे में दिए गए आदेश और प्रदेश के छोटे शहरों और गांवों में स्वास्थ्य व्यवस्था को भगवान भरोसे बताने की टिप्पणी से असहमति जताते हुए कहा कि यह देखना होगा कि ऐसे मामलों में अदालतें किस हद तक दखल दे सकती हैं।
सुप्रीम कोर्ट की पीठ ने कहा कि अगर हाई कोर्ट का आदेश व्यवहारिक भी होता तो भी सवाल उठाया जाता उठता है कि क्या जो क्षेत्र कार्यपालिका के लिए चिन्हित है उसमें कोर्ट को दखल देना चाहिए। पीठ ने कहा कि इस मुश्किल समय में सभी को सावधानी से चलना चाहिए और यह ध्यान रखना चाहिए कि क्या किया जाए और कैसे किया जाए। नेक्स्ट न्यूज़ है कि अफगानिस्तान में शांति बहाली के लिए तीन सूत्री एजेंडा। अब ये तीन सूत्री एजेंडे की बात यहाँ पर क्यों आई है तो ये जान लेते हैं कि जो हमारे विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, वो ता, ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे में एससीओ के जो विदेश मंत्रियों की बैठक के एजेंडे पर उन्होंने ये चीज़ बोली है और इसमें इन्होंने ये बताया है कि अफगानिस्तान में जो तालिबान की तरफ से हमले किए जा रहे हैं उसमें भारत अफगानिस्तान की संप्रभुता को लेकर किस तरीके से चिंतित है और वो ये नहीं चाहता कि तालिबान जैसा कट्टर मुल्क उस पर पूरी तरीके से हावी हो और अफगानिस्तान अपनी स्वतंत्रता खो दे। तो यहाँ पर अफगानिस्तान के बारे में आपको लगातार वीडियो में बताया जा रहा है, फिर भी इसमें बता देते हैं कि अफगानिस्तान की जो राजधानी है वो काबुल है, यहाँ की करेंसी अफगान अफगानी है और यहाँ की जो, यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो अशरफ गनी हैं। अब यहाँ पर आपको मिल रहा है एक पॉइंट एससीओ यानी कि संघाई सहयोग संगठन। तो ये संघाई सहयोग संगठन क्या है? देखिए, संघाई सहयोग संगठन की उत्पत्ति जो है वो 2001 में तत्कालीन संघाई 5 से हुई थी, संघाई 5। वर्ष 2001 में इस समूह में उज्बेकिस्तान के शामिल होने के बाद संघाई 5 नाम बदलकर संघाई सहयोग संगठन कर दिया गया था। यानी 2001 से पहले इसे हम लोग संघाई 5 के नाम से जानते थे। फिर इसमें उज्बेकिस्तान 2001 में शामिल हो गया तो इसे हम संघाई सहयोग संगठन के नाम से जानने लगे। और इन सभी देशों के राष्ट्रपति प्रणाली वाली शासन व्यवस्था, यानी कि ये जितने भी इसमें संघाई सहयोग संगठन में देश हैं उन सभी में राष्ट्रपति ही वहाँ का मुखिया होता है, जिसमें राष्ट्रपति ही कार्यपालिका का प्रमुख अंग होता है। संघाई सहयोग संगठन की जो उत्पत्ति 2001 में तत्कालीन संघाई 5 के अस्तित्व में आने के बाद हुई थी। अब ये संघाई 5 कब अस्तित्व में आया था? तो 1996 में चीन के इसरार में आया था। उससे पहले 1991 में सोवियत संघ के विघटन के बाद चीन और चार अन्य देश रूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान एक साथ आए थे।
शंघाई सहयोग संगठन में आठ सदस्य देश और चार पर्यवेक्षक देश हैं। और ये चार पर्यवेक्षक देश कौन से हैं? अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया। पाकिस्तान जो एससीओ का सदस्य है उसका प्रतिनिधित्व उसके विदेश मामलों के संसदीय सचिव करेंगे। भारत 2017 में इस समूह का पूर्ण सदस्य बना था और उसके बाद पहली बार शिखर सम्मेलन की इसने अध्यक्षता की थी 2020 में। तो ये आपको एससीओ के बारे में पूरी जानकारी मिल गई। और अफगानिस्तान में शांति बहाली के लिए जो तीन सूत्री एजेंडा दिया गया है वो देख लेते हैं। इसमें जो पहला आप कह सकते हैं कि एजेंडा दिया गया है उसमें ये बताया गया है कि जयशंकर ने अफगान की जनता के इस क्षेत्र में लोग पूरी और पूरी दुनिया को एक ऐसा अफगानिस्तान चाहिए जो पूरी तरह से स्वतंत्र हो, निष्पक्ष हो, शांतिप्रिय हो और समृद्ध हो। यह भारत की तरफ से प्रस्तावित रोड मैप का पहला हिस्सा है। रोड मैप का दूसरा हिस्सा सभी तरह की हिंसा का खात्मा करना, सरकार व नागरिकों पर आतंकी हमलों को रोकना और उसके लिए राजनीतिक समूहों और समुदायों में बातचीत की शुरुआत करना है। तीसरा एजेंडा है अफगानिस्तान के पड़ोसियों को आतंकवाद व उग्रवाद से बचाना। रोड मैप को हासिल करने के लिए विदेश, भारतीय विदेश मंत्री ने समग्र तौर पर सीज फायर लागू करने की बात कही है। भारत पहले भी यह मांग करता रहा है कि जयशंकर ने कहा है कि शांति स्थापित करने के लिए गंभीरता से बात करना ही एकमात्र रास्ता है। दोहा, मास्को व इस्तांबुल प्रक्रिया के तहत शांति स्थापित करने के लिए जो वार्ताएं हुई हैं उन्हें अनिवार्य तौर पर आगे बढ़ाना चाहिए। नेक्स्ट आर्टिकल न्यूज है, सेना की महिला अधिकारियों का संघर्ष रंग लाया। अब ये मामला क्या है? देखिए, भारत, भारतीय सेना में जो शॉर्ट सर्विस कमीशन के तहत भर्तियां होती थीं या होती हैं, उसमें अभी तक महिलाओं को स्थायी कमीशन नहीं दिया जाता था। अब उस प्रक्रिया को आप कह सकते हैं कि लागू कर दिया गया है और ये सेना में महिला के अधिकारियों को जो संघर्ष करना पड़ा उसमें अब ये संघर्ष सफल हुआ है। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि स्थायी कमीशन क्या है। देखिए, स्थायी कमीशन दिए जाने का अर्थ ये है कि महिला सैन्य अधिकारी अब सेवानिवृत्त यानी कि रिटायरमेंट की उम्र तक सेना में काम कर सकती है। यदि वे चाहे तो पहले भी नौकरी से इस्तीफा दे सकती है। अब तक शॉर्ट सर्विस कमीशन के अंतर्गत सेना में जॉब कर रही महिला अधिकारियों को अब स्थायी कमीशन चुनने का विकल्प दिया गया है। अभी तक सेना में महिला अधिकारियों की भर्ती शॉर्ट सर्विस कमीशन के माध्यम से होती है। शॉर्ट सर्विस कमीशन में से भर्ती होने के बाद वो 14 साल तक सेना में नौकरी करती हैं। स्थायी कमीशन के तहत कोई अधिकारी रिटायरमेंट की उम्र तक सेना में कार्य कर सकता है और इसके बाद वह पेंशन का हकदार भी होगा। तो ये काफी बड़ी सफलता मानी जा सकती है महिला अधिकारों की भी और सेना में महिला अधिकारों की। भारतीय सेना की शॉर्ट सर्विस कमीशन वाली कुल एक अतिरिक्त महिला अधिकारियों को बुधवार को स्थायी कमीशन दिया गया। इन महिला अधिकारियों को स्थायी कमीशन के लिए सुप्रीम कोर्ट ने इस साल मार्च में निर्धारित संशोधित मानक तय किए थे। इन महिला अधिकारियों ने अपने इस अधिकार के लिए लंबी लड़ाई लड़ी है। सुप्रीम कोर्ट ने 25 मार्च को कहा था कि महिला एसएससी अधिकारियों को स्थायी कमीशन यानी कि पीसी देने के लिए सेना के मूल्यांकन मापदंड उनके साथ भेदभावपूर्ण है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के अनुसार महिला अधिकारियाँ, अधिकारियों पर फिर से विचार किया जाएगा। बयान में यह भी कहा गया था कि कुछ महिला अधिकारियों के परिणाम प्रशासनिक कारणों से रोके गए हैं। सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार द्वारा दायर स्पष्टीकरण याचिका पर स्थिति साफ होने के बाद इन परिणामों पर विचार किया जाएगा। जिन महिला अधिकारियों को नवंबर 2020 में स्थायी कमीशन नहीं दिया गया, वे सुप्रीम कोर्ट चली गईं। इस साल मार्च में शीर्ष अदालत में पाया गया कि इन महिला अधिकारियों के प्रति सेना द्वारा निर्धारित मूल्यांकन मापदंड प्रणालीगत भेदभाव है, यानी कि उसमें डिफरेंस है। रक्षा मंत्रालय ने बुधवार को कहा कि सभी महिला अधिकारी जिन्हें स्थायी कमीशन दिया गया है, उन्हें सेना में उच्च नेतृत्व की भूमिकाओं के लिए सशक्त बनाने के लिए विशेष प्रशिक्षण पाठ्यक्रम और चुनौतीपूर्ण सैन्य असाइनमेंट से गुजरना होगा। अब नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है कि मोदी आज काशी को देंगे पंद्रह करोड़ की सौगात। और आप कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में अगला साल चुनावी साल है, तो उसमें ये सब घोषणाएं होना स्वाभाविक है। और ये जितने भी परियोजनाएं हैं वो जापान के सहयोग से लागू की जाएंगी या आप कह सकते हैं कि परियोजनाएं बनाई जाएंगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार को अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी आ रहे हैं। कोरोना संकट के कारण लंबे समय बाद वाराणसी आ रहे प्रधानमंत्री जापान और भारत की मित्रता के प्रतीक रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर समेत 744 करोड़ की परियोजनाओं का लोकार्पण करेंगे। साथ ही पेट्रोकेमिकल्स इंजीनियरिंग एंड प्रौद्योगिकी संस्था समेत 206 परियोजनाओं का भी शिलान्यास करेंगे। इसमें सड़क, पेयजल व सीवेज, ग्राम विकास की कई परियोजनाएं शामिल हैं। प्रोटोकॉल के मुताबिक प्रधानमंत्री का ये का यात्रा होगी और इसमें पंद्रह सौ बयासी दशमलव नौ तीन करोड़ की परियोजनाओं का रिमोट कंट्रोल के माध्यम से लोकार्पण व शिलान्यास किया जाएगा।
प्रधानमंत्री बीएचयू में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के बजट से तैयार एमसीएच यानी कि मदर चाइल्ड हेल्थ विंग जाएंगे और उद्घाटन संग अवलोकन करेंगे। यहाँ कोविड की तीसरी लहर की तैयारी को लेकर बीएचयू समेत स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टरों से बात करेंगे। प्रधानमंत्री इससे पूर्व बनारस के डॉक्टरों से दूसरी लहर के संबंध में वर्चुअल वार्ता व सराहना कर चुके हैं। तो यहाँ पर जापान का भी नाम आया है, तो जापान देश के बारे में जान लेते हैं कि जापान एशिया महाद्वीप के प्रमुख देशों में से एक है। यह चार बड़े और लगभग छह हजार आठ सौ उनचास छोटे द्वीपों के समूह से बना है। यह सभी द्वीप प्रशांत महासागर का हिस्सा हैं। जापान के निकटतम पड़ोसी चीन, कोरिया, रूस हैं। यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो यो हिशे योहिसिदे सुगा हैं, योशिहिदे सुगा हैं। और यहाँ की जो करेंसी है वो है येन और कैपिटल है टोक्यो। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज। बिजनेस पेज में जो पहली न्यूज़ है हमारी वो है मास्टर कार्ड पर आरबीआई की नकेल। मास्टर कार्ड पर आरबीआई ने 22 जुलाई तक रोक लगा दी है और बोला यह गया है कि वो कहीं ना कहीं नियमों का उल्लंघन कर रहा था। डाटा को लेकर जो बातें बोली गई थी उनका अनुपालन नहीं किया जा रहा था, विफल रहा है। और कई केंद्रीय बैंक, आप कह सकते हैं भारत के जो बैंक हैं वो मास्टर कार्ड का यूज़ करते हैं ग्राहकों के लिए। तो देखते हैं इस न्यूज़ में काफ़ी कुछ हमें जानने के लिए मिलेगा कि मास्टर कार्ड क्या होता है, आरबीआई के बारे में जानकारी लेंगे, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और प्रीपेड कार्ड क्या होता है, ये सब बातें इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो न्यूज़ देखते हैं कि भारतीय रिजर्व बैंक ने मास्टर कार्ड एशिया पैसिफिक को क्रेडिट, डेबिट व प्रीपेड कार्ड के नए ग्राहक बनाने पर रोक लगा दी है। यह रोक 22 जुलाई से प्रभावी होगी। कंपनी पर डाटा संरक्षण नियमों के अनुपालन में विफल रहने का आरोप है। आरबीआई ने कंपनी से कहा है कि वह कार्ड जारी करने वाले सभी बैंकों और गैर बैंकिंग कंपनियों को केंद्रीय बैंक के नए नियमों के प्रति आश्वस्त हो जाने को कहें। हालांकि आरबीआई ने आदेश में आदेश से मास्टर कार्ड के क्रेडिट, डेबिट या प्रीपेड कार्ड धारक मौजूद ग्रा, मौजूदा ग्राहकों को पर कोई विपरीत असर नहीं होगा। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि आरबीआई क्या होता है। देखिए, आरबीआई की जो स्थापना है वो आरबीआई अधिनियम 1934 के प्रावधानों के अनुसार 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय प्रारंभ में कोलकाता में था, लेकिन फिर इसे 1937 में बंबई स्थानांतरित कर दिया गया था। आरबीआई जो है वो अन्य बैंकों के परिचालन के लिए भी मानदंड तय करती है। इसके साथ बैंकों के आप कह सकते हैं निरीक्षण का कार्य आरबीआई के पास ही होता है। आरबीआई मौद्रिक नीति को भी लागू करती है, नियंत्रित करती है और सकल घरेलू उत्पाद की तरह तरफ आर्थिक संकेतों पर भी नज़र रखती है। इसीलिए ही आरबीआई को बैंकों का बैंक बोला जाता है। अब यहाँ पर मास्टर कार्ड के बारे में हमें जानना है कि मास्टर कार्ड क्या है। तो यह एक गेटवे, जो यह गेटवे आपके बैंक और आप जिस बैंक के अकाउंट में पैसे भेज रहे हैं उस बैंक के बीच एक चैनल की तरह काम करता है और इस काम को करने के लिए अपना कमीशन लेता है। मास्टर कार्ड एक विदेशी पेमेंट गेटवे है जो कि दुनिया के अधिकांश देशों के बैंकों को अपने कार्ड के द्वारा पेमेंट गेटवे की सुविधा उपलब्ध कराता है। मास्टर कार्ड एक अमेरिका की कंपनी है और इसका हेडक्वार्टर आप बोल सकते हैं न्यूयॉर्क में है। इसकी स्थापना उन्नीस सॉरी सोलह दिसंबर उन्नीस सौ छाछठ को हुई थी। अब हमने यहाँ पर पढ़ा क्रेडिट कार्ड। क्रेडिट कार्ड क्या होता है? देखिए, क्रेडिट कार्ड फाइनेंशियल संस्थानों द्वारा जारी किया गया एक प्लास्टिक या मेटल कार्ड होता है जो आपको अपनी खरीद हेतु भुगतान करने के लिए प्री अप्रूव्ड लिमिट से फंड उधार लेने की सुविधा देता है। कार्ड जारी करने वाली कंपनी द्वारा आपके क्रेडिट स्कोर और हिस्ट्री के आधार पर कार्ड की लिमिट प्रदान की जाती है। मतलब मान लीजिए आपने क्रेडिट कार्ड लिया और आपकी जो लिमिट है वो तीस हजार है और तो क्रेडिट कार्ड के माध्यम से आप उस लिमिट को या खरीदारी आप पचास हजार रुपये तक की भी कर सकते हैं। ये सब कुछ आपका जो पिछला रिकॉर्ड होता है उसके माध्यम से तय होता है। उसके बाद आते हैं डेबिट कार्ड क्या होता है। तो डेबिट कार्ड एक ऐसा पेमेंट गेटवे कार्ड होता है जिसका इस्तेमाल अगर कोई यूजर कुछ खरीदने के लिए करता है तब पैसे सीधे उसके कार्ड से जुड़े अकाउंट से डिडक्ट या कट जाते हैं। एक डेबिट कार्ड बेसिकली एक कार्ड होता है जिसका इस्तेमाल फंड ट्रांसफर के लिए किया जाता है। उसके बाद हमने यहाँ पर पढ़ा कि prepaid card, prepaid card transaction card होता है। इसमें आप कार्ड की कोई भी हिस्ट्री नहीं पता कर सकते हैं। प्रीपेड कार्ड का उपयोग करते समय आप क्रेडिट रेखा का उपयोग नहीं कर रहे हैं और ऋण चुकाने के लिए मासिक बिल का भुगतान करने की आवश्यकता नहीं है। आपकी कोई गतिविधि किसी भी एजेंसी में कहीं भी दाखिल नहीं होती है। मास्टर कार्ड ऐसी तीसरी पेमेंट सिस्टम कंपनी है जिसे आरबीआई ने पेमेंट सिस्टम डाटा भंडारण नियमों के तहत ऐसे प्रावधानों का सामना करना पड़ रहा है। इससे पहले आरबीआई ने अमेरिकन एक्सप्रेस बैंकिंग कॉर्प तथा डाइनर्स क्लब इंटरनेशनल को इस वर्ष पहली मई से भारतीय बाजार में नए ग्राहक बनाने से रोक दिया था। समाचार एजेंसी राइटर के अनुसार आरबीआई के इस कदम से मास्टर कार्ड को बड़ा धक्का लगेगा, क्योंकि इस अमेरिकी कंपनी के लिए भारत बेहद महत्वपूर्ण बाजार है। आरबीआई के 2018 के उस सर्कुलर के खिलाफ अमेरिकी कंपनियों ने बहुत लाइबिंग की थी।
नेक्स्ट न्यूज़ है, थोक महंगाई दर में मामूली राहत। थोक महंगाई दर क्या होती है, सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि एक रिटेल यानी खुदरा और दूसरा थोक महंगाई, दो होती हैं। एक रिटेल खुदरा महंगाई होती है, एक थोक महंगाई दर होती है। रिटेल महंगाई दर आम ग्राहकों की तरफ से दी जाने वाली कीमतों पर आधारित होती है। इसको कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स यानी कि सीपीआई भी कहते हैं। जैसे थोक महंगाई में मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स की हिस्सेदारी तिरसठ दशमलव सात पाँच प्रतिशत, प्राइमरी आर्टिकल जैसे फूड बीस दशमलव दो प्रतिशत और फ्यू, फ्यूल एंड पावर चौदह दशमलव तेईस प्रतिशत होती है। भारत में महंगाई दर बाजार के सामान्य तौर पर कुछ समय के लिए वस्तुओं के दामों में उतार चढ़ाव महंगाई को दर्शाती है। जब किसी देश में वस्तुओं या सेवाओं की कीमतें सामान्य से अधिक हो जाती हैं तो इस स्थिति को महंगाई यानी कि इन्फ्लेशन कहते हैं। वस्तुओं की कीमतें बढ़ जाने की वजह से परचेजिंग पावर प्रति यूनिट कम हो जाती है। अब महंगाई दर निकालते कैसे हैं? देखिए, देश में सरकार जो है वो थोक मूल्य सूचकांक और खुदरा मूल्य सूचकांक के तहत हर माह मुद्रास्फीति के आंकड़े जारी करती है, जिससे पता चलता है कि उस महीने में महंगाई दर बढ़ी है या घटी है। थोक मूल्य सूचकांक यानी कि होलसेल प्राइस इंडेक्स का आकलन चुनिंदा छह सौ सत्तानवे वस्तुओं की थोक कीमतों के उतार चढ़ाव के आधार पर किया जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, छह सौ सत्तानवे वस्तुएं। और भारत में महंगाई दर बाजारों के सामान्य तौर पर कुछ समय के लिए वस्तुओं की उतार चढ़ाव पर होता है और ये आपको बता दिया गया है। अब आंकड़े देख लेते हैं कि ईंधन एवं बिजली की थोक कीमतों में कमी से जून की थोक महंगाई दर पिछले माह के मुकाबले नरमी के साथ बारह दशमलव जीरो सात फीसदी के स्तर पर पहुंच गई है। हालांकि लगातार तीसरे महीने थोक महंगाई दर दहाई अंक के स्तर पर कायम है। इस वर्ष मई में थोक महंगाई दर बारह दशमलव नौ चार प्रतिशत थी, तो इस वर्ष अप्रैल में यह दर दस दशमलव सात चार प्रतिशत थी। जून में खाद्य पदार्थों की थोक कीमतों में भी राहत मिली है। जून में खाद्य पदार्थों की थोक महंगाई दर प्याज की कीमतों में भारी बढ़ोतरी के बावजूद तीन दशमलव जीरो नौ फीसदी रही, जबकि इस वर्ष मई में यह दर चार दशमलव चार से चार दशमलव तीन एक फीसदी थी। नेक्स्ट न्यूज है कि टाटा ने तेज की एयर इंडिया की ड्यू इंटेलिजेंस प्रक्रिया। आपको पता होगा कि टाटा अब बोली लगा, जो सितंबर तक अंतिम तिथि है बोली लगाने की टाटा सॉरी एयर इंडिया की, उसमें टाटा सबसे ज्यादा दिलचस्पी दिखा रहा है और सबसे प्रबल दावेदार भी माना जा रहा है कि टेक ओवर करेगा वो एयर इंडिया को। तो इसमें आपको पढ़ने को मिला कि ड्यू डिलीजेंस प्रक्रिया, टाटा ने जो ड्यू डिलीजेंस प्रक्रिया शुरू की है वो है क्या? देखिए, जो ड्यू डिलीजेंस या किसी कंपनी और उसके फाइनेंशियल रिकॉर्ड की व्यापक जांच, उसकी खरीदारी या उसके हिस्सेदारी की खरीदारी, ड्यू इंटेलिजेंस या किसी कंपनी और उसके फाइनेंशियल रिकॉर्ड की व्यापक जांच, उसकी खरीदारी, उसमें हिस्से की खरीदारी के पहले चरण का हिस्सा होती है। यह कई तरह से होता है, यानी कि जब कोई कंपनी दूसरी कंपनी में हिस्सेदारी खरीदती है तो जो उसके डाटा को चेक कर किया जाता है, उसके फाइनेंशियल ईयर में जो उसके डेटा रहते हैं उसको चेक किया जाता है, उसे ही ड्यू इंटेलिजेंस बोला जाता है। अब न्यूज़ में देखते हैं क्या है कि टाटा ग्रुप ने सरकारी विमानन कंपनी एयर इंडिया के अधिग्रहण के लिए ड्यू डिलीजेंस की प्रक्रिया तेज कर दी है। उच्च पदस्थ सूत्रों ने बताया कि टाटा ग्रुप की कंपनियों के अधिकारियों ने एयर इंडिया की विभिन्न साइट का हाल ही के दिनों में निरीक्षण किया है। इस दल में Air India, Air Asia India, TCS, Tata group की कई कंपनियों के अधिकारी शामिल थे। इसमें सबसे महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि एयर इंडिया के लिए अंतिम बोली लगाने की समयावधि सितंबर में खत्म हो रही है। पिछले सप्ताह सप्ताह टाटा ग्रुप की टीम ने कोलकाता के अलावा नई दिल्ली के में कंपनी के कॉरपोरेट ऑफिस का भी निरीक्षण किया है। बीते शुक्रवार को टीम ने नई दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट स्थित एयर इंडिया की विभिन्न साइट का निरीक्षण किया है। अब आते हैं नेक्स्ट पेज पर, जो कि है हमारा एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में पहला आर्टिकल है हमारा, सुधार की मांग करती शिक्षा परीक्षा, और ये आर्टिकल लिखा है Dainik Jagran के एडिटर तरुण गुप्ता द्वारा। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि पिछले एक साल के दौरान कोरोना काल में किस तरीके से शिक्षा प्रभावित हुई है। जो पारंपरिक शिक्षा तरीका शिक्षा का तरीका था, यानी कि बच्चे स्कूल में जाते थे, शिक्षक से पढ़ते थे, हालांकि शिक्षक से अभी भी पढ़ रहे हैं, लेकिन जो एक आमने सामने बैठकर जो शिक्षा दी जाती थी, बोर्ड पर पढ़ाया जाता था, बच्चे क्रॉस क्वेश्चनिंग करते थे, तो वो कहीं ना कहीं अब मिस हो रहा है। लोग इससे, बच्चे जो हैं इससे प्रभावित हो रहे हैं। ऑनलाइन शिक्षा से वे ज़्यादा दबाव महसूस करते हैं, ऐसा कुछ अभिभावकों का मानना है। किस तरीके से शिक्षा प्रणाली में बदलाव की आवश्यकता है, ये सब बातें आज के आर्टिकल में बताई गई हैं। पिछले डेढ़ साल से कोरोना काल में जीवन का शायद ही कोई अन्य पहलू इतने नाटकीय रूप से प्रभावित हुआ हो। कोविड महामारी ने स्कूल और कॉलेज के जीवन को एकदम बदल कर रख दिया है और कोरोना वायरस की भयावहता ने पारंपरिक शिक्षा और परीक्षाओं की राह बाधित हुई है। देखिए, उससे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप चाहें तो इस आर्टिकल का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेकर आप जब जूम करके इसे पढ़ेंगे तो आपको क्लियर समझ में आएगा।
पारंपरिक परंपरावादी इससे मायूस हैं। ऑनलाइन शिक्षा की स्थिति आदर्श तो नहीं, परंतु परिस्थितियों को देखते हुए फिलहाल सबसे उपयुक्त विकल्प है। देखिए, परंपरागत अगर शिक्षा की बात करें तो जाहिर सी बात है कि किताबों से जब शिक्षक पढ़ाते थे और उसी किताब से जब विद्यार्थी पढ़ते थे तो वो कहीं ना कहीं ज़्यादा प्रभावी तरीके से बच्चों को समझ में आता था। अब ऑनलाइन में क्या होता है कि ऑनलाइन में शिक्षक बताता तो है, कहीं कनेक्टिविटी की दिक्कत आती है तो कहीं बच्चों को समझ में नहीं आया तो जब तक वो क्रॉस क्वेश्चनिंग करेंगे तब तक काफ़ी कुछ बदल चुका होता है। तो ऐसे में जो स्थितियाँ हैं वो फिलहाल अगर इस कोविड काल की माने तो उपयुक्त ही मानी जा सकती हैं ऑनलाइन की। वैसे भी ऑनलाइन शिक्षण एवं मूल्यांकन की पद्धति अभी विकास के चरण में है, यानी अभी भी देखा जाए तो इसमें कई बदलाव की आवश्यकता है। कई चीज़ों में जो ऑनलाइन शिक्षा है उसमें सुधार की आवश्यकता है। पूरी तरीके से रोड मैप नहीं है भारत के पास कि ऑनलाइन शिक्षा में किस तरीके से प्रभावी तौर पर पेश किया जाए ताकि विद्यार्थियों को ऑनलाइन शिक्षा में ज़्यादा इंटरेस्ट आए। इस पर आए सुझाव सुझाव कुछ चिंताएँ भले ही दूर करते हैं, किंतु कुछ प्रश्न भी उठाते हैं। इससे यही प्रतीत होता है कि अहम मुद्दे अनसुलझे ही हैं। इसमें सरकार ने कई बार या स्कूल, स्कूलों ने अभिभावकों से भी प्रस्ताव मांगे थे, लेकिन उस पर कोई ठोस निर्णय नहीं लिया गया है। भारतीय स्कूली छात्रों के लिए बारहवीं की परीक्षा सबसे महत्वपूर्ण होती है। यही परीक्षा उनको अगले उच्च शिक्षण संस्थानों में कह सकते हैं कि प्रवेश दिलाती है। कोविड के कारण इस साल बारहवीं की परीक्षा रद्द कर दी गई है। अगले साल के लिए उसका प्रारूप भी बदल दिया गया है। प्रस्तावित जो अगले साल आपको बताया गया था, दैनिक जागरण में ही आई थी न्यूज़ कि दो चरण में परीक्षाएँ होंगी। आप कह सकते हैं कि एक प्री बोर्ड होगा और बोर्ड होगा। अगर मान लीजिए कोविड की वजह से किसी हालत में बोर्ड परीक्षा नहीं होती है तो जो मंथली एग्जाम होते हैं और जो प्री बोर्ड एग्जाम होगा उसके ही अंकों के आधार पर अंतिम परिणाम तैयार किया जाएगा। ऑनलाइन परीक्षा की स्थिति में मूल्यांकन में अतिरिक्त आंकलन पूर्व परीक्षाओं को भी जोड़ा जा रहा है, मगर स्नातक कक्षाओं में प्रवेश के लिए बारहवीं के अंतिम परिणाम ही मान्य है। देखिए, भले ही जो ट्वेल्थ का रिजल्ट और हाई स्कूल का रिजल्ट तैयार किया गया है वो मंथली एग्ज़ाम के और फाइनल एग्ज़ाम को जोड़कर किया गया हो या फिर उनके जो प्री बोर्ड के तहत एग्ज़ाम के अंक जोड़े गए हों, लेकिन जो प्रवेश प्रक्रिया है उच्च शिक्षण संस्थानों में उसके लिए तो बारहवीं का अंतिम परिणाम ही मान्य होगा। कुछ कॉलेज और विश्वविद्यालयों में प्रवेश के लिए भारी दबाव है, उनमें जितने आवेदन आते हैं उस अनुपात में प्रवेश देना असंभव है। इसका परिणाम निकलता है आसमान छूती कट ऑफ, कहीं-कहीं पर तो निन्यानवे प्रतिशत तक भी कट ऑफ जाता है।
उच्च शिक्षा के लिए हमें और गुणवत्ता परक संस्थाएँ चाहिए, जहाँ औसत अंक पाने वाले मध्यम प्रतिभा वाले छात्रों के लिए भी गुंजाइश हो। वर्तमान परिदृश्य में एक छात्र को प्रवेश मिलता है तो सैकड़ों वंचित रह जाते हैं। इससे हमारे छात्रों की आकांक्षाएँ पूरी नहीं हो सकी हैं। नए कॉलेजों के साथ यह भी उतना ही आवश्यक है। छोटे और मझोले शहरों में हो ताकि देश भर के छात्रों का जमावड़ा कुछ चुनिंदा मेट्रो शहरों में ही ना लगे। यहाँ पर जो आर्टिकल लिखा गया है उसमें ये बताया जा रहा है कि शिक्षा व्यवस्था इस तरीके से की जाए और संस्थानों की शिक्षा व्यवस्था इस तरीके से की जाए कि जैसे कि एग्जाम्पल अगर लिया जाए तो जो दिल्ली यूनिवर्सिटी है वहाँ पर पूरे देश का विद्यार्थी जिनके 95 परसेंट से ज़्यादा आते हैं वो एकत्र होते हैं, वो एडमिशन लेना चाहते हैं। और उसमें होता क्या है कि सीटें कम होती हैं और विद्यार्थी ज़्यादा होते हैं, तो जिसके अंठानवे प्रतिशत आए हैं उन्हें तो एडमिशन मिल जाता है, लेकिन जिनके सत्तानवे दशमलव आठ नौ प्रतिशत अंक आते हैं उनको एडमिशन नहीं मिलता है। तो क्या वो आ, कह सकते हैं कि आप आ, अच्छे स्टूडेंट नहीं है? ऐसा मानना बिल्कुल गलत है। और कई विद्यालयों को इसी तरीके से अभी आगे बढ़ाने की आवश्यकता है ताकि उनकी गुणवत्ता को सुधारने की ज़रूरत है। यानी कि जो छोटे-छोटे शहरों में भी जो विद्यालय होते हैं, उच्च शिक्षण संस्थान होते हैं, उनकी गुणवत्ता सुधारने की अब आवश्यकता बताई जा रही है। सीबीएसई ने पाठ्यक्रम में कटौती और प्रश्न पत्र प्रारूप में परिवर्तन की पेशकश की है। परीक्षाएँ वास्तव में छात्र के ज्ञान, समझ और अभिव्यक्ति के भाव को परखने के लिए होती है। और इस नए प्रस्तावित योजना के बहुविकल्पीय प्रश्नों में अभिव्यक्ति को निश्चित रूप से नहीं परख, परखनी चाहिए। यह कटु सत्य है कि अधिकांश प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय सीबीएसई को उच्च मानकों के अनुरूप नहीं पाते हैं। देखिए, इसलिए नहीं पाते हैं क्योंकि कुछ बोर्ड जो होते हैं वो सख्ती से मूल्यांकन करते हैं। कई बोर्ड ऐसे हैं राज्य के, देखिए हर राज्य का अपना अलग बोर्ड होता है और जो सीबीएसई होता है वो केंद्रीय बोर्ड होता है। तो जो कई राज्य होते हैं वो काफ़ी टफ मार्किंग करते हैं, तो उसका जो सबसे टॉप छात्र होता है वो सिर्फ 90 प्रतिशत अंक ही ला पाता है। और वहीं सीबीएसई का जो सामान्य छात्र भी होता है सीबीएसई का, वो कम से कम 80 प्रतिशत तो लाता ही लाता है। तो इसलिए बहुत सी शिक्षण संस्थानें, उच्च शिक्षण संस्थानें वो सीबीएसई के जो 95 परसेंट, नाइन्टी सिक्स परसेंट विद्यार्थी होते हैं मार्क वाले, उनको ज़्यादा तवज्जो नहीं देती है। तो ये भी एक स्थिति है। इस आमूलचूल परिवर्तन वाले प्रस्तावों के पीछे आधारभूत विचार यही है कि छात्रों को तनाव से मुक्ति वाला परिवेश प्रदान किया जाए। इस बीच यह स्मरण रहे कि बेचैनी की सबसे बड़ी वजह अनिश्चितता होती है। अकेडमिक परिदृश्य से संदेह के बादल अभी छटे नहीं हैं। यदि हमने तत्परता से प्रभावी कदम नहीं उठाया तो शिक्षा दीक्षा की गुणवत्ता के साथ समझौता होना तय है।
नेक्स्ट आर्टिकल है सहकारिता के क्षेत्र में नई पहल। देखिए, केंद्र सरकार में सहकारिता मंत्रालय का गठन देश की सहकारिता से जुड़ी करोड़ों जिंदगियों के लिए एक सुखद संदेश लेकर आया है। इसी पर लिखा गया है आर्टिकल और यह आर्टिकल लिखा है स्वदेशी आंदोलन से जुड़े अरविंद मिश्र ने। तो सबसे पहले हम सहकारिता क्षेत्र क्या है या सहकारिता समिति क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, सर, सहकारी क्षेत्र का अर्थ है वे संगठन जहां जनता स्वैच्छिक रूप से आर्थिक हितों के अनुसरण के लिए योगदान करती है। सहकारी समितियां कहलाती हैं और इन्हें सामूहिक रूप से सहकारी क्षेत्र कहा जाता है। ये समितियां अधिकांश समाज में काम कर रही हैं, लेकिन कृषि, उर्वरक और दुग्ध उत्पादन में उनकी भागीदारी सबसे अधिक है। अब बैंकिंग क्षेत्र में सहकारी समितियों की संख्या बढ़ रही है, लेकिन देश के सहकारी आंदोलन कई विसंगतियों के जाल में फंस गए हैं। 1904 में अंग्रेजों ने भारत में सहकारी समितियों की एक निश्चित परिभाषा बनाई थी। इस दौरान सहकारी समितियों में निर्धारित संख्या पूरी न होने के कारण आने वाली तमाम दिक्कतों को देखते हुए नियमावली में संशोधन का निर्णय लिया गया। इसके बाद सर्वसम्मति से सभी समितियों के पंजीकरण के दौरान नौ सदस्यों का एक संचालन मंडल रखा गया। आगे ये बताया गया है कि दुग्ध क्रांति के साथ ही सहकारी जो समिति है इसने किसानों की आय को एक स्थायी स्रोत मुहैया कराया। शहर से लेकर गांव तक सहकारी बैंकों ने उस तबके तक बैंकिंग सुविधा पहुंचाने का कार्य किया जो अर्थव्यवस्था के अंतिम पायदान पर खड़ा था। दुग्ध और चीनी से लेकर दैनिक जरूरतों की हर वस्तु और सेवाएं उपलब्ध कराने में सहकारी समितियां आगे बढ़ रही हैं। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड 2019-20 की रिपोर्ट के मुताबिक सहकारी डेयरी एक दशमलव सात करोड़ सदस्यों से प्रतिदिन चार दशमलव अस्सी करोड़ लीटर दूध खरीद रही है। चीनी उत्पादन के क्षेत्र में सहकारी मिलों की हिस्सेदारी लगभग 35 प्रतिशत है। भारतीय राष्ट्रीय सहकारी संघ द्वारा जारी एक रिपोर्ट के मुताबिक 2017 तक देश में आठ लाख चौवन हजार तीन सौ पचपन सहकारी समितियां थीं। हालांकि सरकार आधारित उद्यम की ये गतिविधियां पूरी तरह साफ सुथरी और दोष रहित हैं, ऐसा नहीं है। सहकारी सहकारिता के 120 वर्षों की विकास यात्रा का अध्ययन करने से पता चलता है कि वित्त, मानव संसाधन और नीतिगत स्पष्टता का अभाव इस क्षेत्र की बड़ी चुनौतियां हैं। सहकारी संस्थाओं में निर्णय लेने की स्वतंत्रता ने इस क्षेत्र के अवसरों को धूमिल करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। कार्यावधि तथा प्रोन्नति संबंधी नीतियों में यह कई तरह की विसंगतियां हैं, यानी कि जितने भी सहकारी समितियां होती हैं उसमें जो बड़ी पोस्ट होती हैं वो या तो किसी नेता के पास होती हैं या फिर कुछ प्रभुत्व वाले लोगों के पास होती हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सहकारी आंदोलन को करीब से देखा है। मुख्यमंत्री रहते हुए मोदी ने जिस गुजरात मॉडल को विकसित किया उसमें सहकारी संस्थानों की बड़ी भूमिका रही है। दुर्भाग्य से सहकारिता संबंधी गतिविधियां महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक के अलावा देश के अन्य हिस्सों में उस रूप में सफल नहीं हो सकी जिस स्तर पर होनी चाहिए थी। राजनीतिक इच्छा शक्ति का अभाव और अनावश्यक सियासी दखल इसकी बड़ी वजह है। आप इस आर्टिकल का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा कोरोना काल में कांवड़ यात्रा। ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है, इसे डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि बाइडन ने दो भारतीय अमेरिकी डॉक्टर को दी अहम भूमिका। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने एक प्रख्यात भारतीय अमेरिकी चिकित्सा एवं एक सर्जन को अपने प्रशासन में अहम भूमिका के लिए नियुक्त किया है। वेस्ट वर्जीनिया के पूर्व स्वास्थ्य आयुक्त डॉक्टर राहुल गुप्ता को मंगलवार को नेशनल ड्रग कंट्रोलर पॉलिसी के कार्यालय के अगले निदेशक के पद पर नियुक्त किया गया है। वहीं सर्जन और प्रसिद्ध लेखक अतुल गवांडे को अमेरिकी एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट के ब्यूरो ऑफ हेल्थ के असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटर के पद पर नियुक्त किया गया है। विश्व में एक हफ्ते में कोरोना के 30 लाख नए मरीज। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा है कि पिछले एक सप्ताह में दुनिया में 30 लाख कोरोना मरीज के संक्रमण के नए मरीज मिले हैं। संगठन की ओर से कहा गया है कि मरीजों की संख्या में करीब 10 फीसदी की वृद्धि दर्ज की गई है। इसके साथ ही मौत के आंकड़े में भी तीन प्रतिशत की वृद्धि इसमें बताई गई है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अपनी साप्ताहिक रिपोर्ट में कहा है कि कोरोना संक्रमण के नए मामले ब्राजील, भारत, इंडोनेशिया व ब्रिटेन में बढ़ रहे हैं और ये चिंताजनक है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की ओर से दी गई चेतावनी में भी ये कहा गया है कि कोरोना के डेल्टा वेरिएंट का प्रभाव उन लोगों पर सबसे ज्यादा होगा जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई है। ज्ञात हो कि सभी देश टीकाकरण पर जोर दे रहे हैं। तो ये आज का यानी कि 15 जुलाई 2021 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।